Hi everyone, so last video में हम टेक्स्ट को कैसे सेलेक्ट करते हैं ये सीखे हैं, राइट? सो आज हम सीखेंगे कि हम टेक्स्ट को डिलीट कैसे करते हैं या फिर रिमूव कैसे करते हैं, और हम उसके मेथड्स भी देखेंगे। सो, वो हम वन बाय वन सीखेंगे। So let's start. So text को रिमूव करने के टू मेथड्स है। एक है बैक स्पेस की को यूज़ करके और दूसरा है डिलीट की को यूज़ करके। इन दोनों कीज़ को टेक्स्ट को रिमूव करने के लिए कैसे यूज़ करते हैं वो अब हम देखेंगे। सो, पहला है deleting the text from the left side of the insertion point. अगर हमें इस इंसर्शन पॉइंट के लेफ्ट साइड का टेक्स्ट को डिलीट करना है या फिर रिमूव करना है तब हमें प्रेस करना है बैक स्पेस अपने कीबोर्ड से। आप यहाँ पर देखिए, अब हमारा कर्सर यहाँ पर है और अब हम इस टेक्स्ट को रिमूव करना चाहते हैं, तब हमें प्रेस करना है बैक स्पेस की। सो आप देखें, जब हम बैक स्पेस की प्रेस कर रहे हैं ये लेफ्ट साइड का टेक्स्ट डिलीट हो रहा है। तो इस तरह से हम बैक स्पेस की यूज़ करते हैं लेफ्ट साइड का टेक्स्ट डिलीट करने के लिए। सो अब नेक्स्ट है deleting the text from the right side of the insertion point. अगर हमें रिमूव करना है राइट साइड का टेक्स्ट तब हमें यूज़ करना है डिलीट की। आप यहाँ पर देखें, हमारा इंसर्शन पॉइंट यहाँ पर है और यहाँ पर जब हम डिलीट की प्रेस करेंगे तब यहाँ ये राइट साइड का टेक्स्ट डिलीट होगा। सो आप देखें, यहाँ पर इस तरह से ये डिलीट हो रहा है और हम यहाँ प्रेस कर रहे हैं डिलीट की। सो ये देखने में थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है, पर आप प्रैक्टिस कीजिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा। सो लेफ्ट साइड का टेक्स्ट डिलीट करने के लिए हमें यूज़ करना है बैक स्पेस की और राइट साइड का टेक्स्ट डिलीट करने के लिए हमें यूज़ करना है डिलीट की अपने कीबोर्ड से। जब हम वर्क करते हैं तब हम ज़्यादातर बैक स्पेस की को यूज़ करते हैं। सो ये थे टू मेथड्स टेक्स्ट को कैसे रिमूव करते हैं। नेक्स्ट है how to delete a text. जब आपको कोई टेक्स्ट एकदम से डिलीट करना है या फिर कोई लाइन डिलीट करना है या फिर वर्ड डिलीट करना है तब आप क्या करोगे? तब हमें उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना है और अपने कीबोर्ड से डिलीट की प्रेस करना है। Select the text you wanted to delete and press delete key. So next है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको यहाँ पूरे टेक्स्ट को सेलेक्ट करके और बिना डिलीट की को प्रेस करके यहाँ पर से एक नया टेक्स्ट एंटर करना है तब वो हम कैसे करेंगे? अगर हम यहाँ पूरा टेक्स्ट सेलेक्ट करते हैं और बिना डिलीट की को प्रेस किए यहाँ पर से हम टाइप करना शुरू कर देते हैं तब वहाँ पहले जो भी टेक्स्ट था वहाँ ऑटोमेटिक से डिलीट हो जाएगा और जो भी हम टाइप कर रहे हैं वहाँ उसकी प्लेस में रिप्लेस हो जाएगा। आप देखें, पहले हम इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे या फिर हम कुछ लाइन को सेलेक्ट कर सकते हैं और बिना डिलीट की को प्रेस करें हम यहाँ पर टाइप करना शुरू कर देंगे। सो आप देखें, जो टेक्स्ट था यहाँ पर वो ऑटोमेटिक से डिलीट हो गया है और यहाँ हमारा नया टेक्स्ट रिप्लेस हो गया है। सो ये था कि हम एक टेक्स्ट को कैसे डिलीट करते हैं। सो अब नेक्स्ट देखेंगे how to drag and drop text. तो हम यहाँ वर्ड एप्लीकेशन में टेक्स्ट को ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं। वो कैसे? Let's learn. सो जिस भी टेक्स्ट को आप ड्रैग करना चाह रहे हो, यानी उस टेक्स्ट को उस प्लेस से हटाकर कहीं और प्लेस करना चाह रहे हो, तो पहले आप उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करें। अब उस पर डबल क्लिक करें और अपने माउस को होल्ड करते हुए उसे वहाँ पर ड्रॉप करें जहाँ पर आप उसे प्लेस करना चाहते हो और वहाँ पर आकर अपने माउस बटन को रिलीज़ करें। इस तरह से select, double click, drag, drop, that's it. So जब हम इस तरह से ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं तो आप यहाँ पर गौर करें, यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर एक छोटा सा रेक्टेंगल डिस्प्ले हो रहा है। इसका इंडिकेशन ये है कि अब हमारा टेक्स्ट मूव हो रहा है। इस तरह से हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं टेक्स्ट को। तो नेक्स्ट वीडियो में हम अंडू और रीडू के बारे में सीखेंगे।